hello friends, तो फ्रेंड्स आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बहुत ही यूजफुल टिप्स, जो कि इसके बारे में आपने कभी सोचा नहीं होगा। इतनी यूजफुल होगी कि इसको आप एक बार ट्राई करेंगे ना तो आप ज़रूर मुझे बताएंगे कि हाँ ये यूजफुल है।
तो फ्रेंड्स सबसे पहले जो मेरी टिप्स है वो है आंखों को लेकर। फ्रेंड्स आजकल जैसे कि आ, या फिर मैं हूँ या फिर कोई भी हो या मेरे बच्चे हों या आपके बच्चे हों, सभी आजकल फ़ोन में बहुत ज़्यादा बिजी होते हैं और यह भूल जाते हैं कि हमारी आँखों में कितनी कमी आ चुकी है इस चीज़ से। तो उसके, उसको ध्यान में रखकर हमारी आंखों में कोई कमी ना हो, बेशक हम फ़ोन का काम करें या कोई भी इस तरह का काम करें, तो उसके लिए मैं ये बहुत अच्छी टिप्स लेकर आई हूँ। जैसे कि फ्रेंड्स आप देख रहे हैं यहाँ पर मैंने ले ली है सौंफ और ले ली है बादाम और साथ में ले ली है मिश्री। फ्रेंड्स हमें इन तीनों की मात्रा बराबर रखनी है और आप इसकी मात्रा में यदि चाहे तो बादाम की मात्रा थोड़ी सी कम रख सकती है, सौंफ और मिश्री की मात्रा बराबर रख सकती है। तो फ्रेंड्स यह बनाने जा रही हूँ मैं इसका पाउडर, और ये पाउडर मैं क्यों बनाने जा रही हूँ फ्रेंड्स, सौंफ, बादाम, मिश्री आ, हम इसको पीस लेंगे। यह हमारी आंखों के लिए इतना फ़ायदेमंद यह एक औषधि है। मैं इसको यूज करती हूँ और मैं दिन रात फ़ोन में बिजी रहती हूँ क्योंकि मेरा एक यूट्यूब चैनल है, उस पर मैं काम करती हूँ, तो मेरी आंखों में कोई भी कमी नहीं होती है। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स मैंने उसको पीस लिया और इसका मैंने बना लिया है पाउडर। तो फ्रेंड्स जैसे कि यहाँ पर पाउडर आप देख रहे हैं और साथ में मैंने ले लिया है दूध। जैसे कि फ्रेंड्स हम नाइट में सोते हैं तो हम एक गिलास दूध के साथ एक चम्मच यह वाला पाउडर आ, मतलब कि लेके सो सकते हैं। तो ये बड़ों के लिए है एक चम्मच एक गिलास दूध के साथ, और बच्चों को देना है तो आधा चम्मच और आधा गिलास दूध के साथ। आप देखेंगे फ्रेंड्स आपकी आंखों की रोशनी, आपकी आंखों में ठंडक इतनी अच्छी हो जाएगी कि आप सोच भी नहीं सकते हो। और आप यह टिप्स फॉलो कर सकते हैं, इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे अपना फीडबैक ज़रूर बताइएगा। फ्रेंड्स दूसरी टिप्स है मेरी फ्रेंड्स, जैसे कि यहाँ पर हम कोई भी राशन लेकर आते हैं और जैसे कि यहाँ पर मैं लेकर आई हूँ चीनी, और चीनी की मात्रा कुछ ज़्यादा ही है, जैसे कि टेन के जी यहाँ पर चीनी है, तो टेन के जी चीनी काफ़ी दिन चलने वाली है। उसके लिए जैसे कि अभी मौसम कुछ इसी तरह का चल रहा है तो यह इसमें नमी ना आए उसके लिए यहाँ पर मैं टिप्स लेकर आई हूँ, जो कि मैं अपनी वीडियो में एक बार पहले भी बता चुकी हूँ और ये बहुत ज़्यादा यूजफुल है। प्लीज़ आप इसको ज़रूर ट्राई करिएगा इस तरीक़ा से। फ्रेंड्स जैसे कि यहाँ पर देख रहे हैं मैंने यहाँ पर एक बहुत बड़ा ये बर्तन ले लिया है। जैसे कि आ, कोई भी बड़ी आ, जैसे कि दस किलो या बीस किलो के लिए कोई भी हम चीज़ें लेते हैं तो उसी तरह से यहाँ पर मैंने ये ले लिया है और इसमें मैं रखूँगी चीनी। तो सबसे पहले मैंने इसके तले में रख दिया एक न्यूज़पेपर, इसमें नमी ना आए इसलिए, और ये यहाँ पर ये सारी मैं चीनी इसमें भर दूँगी। आप देख सकते हैं फ्रेंड्स यहाँ पर तो मैंने यहाँ पर एक फाइव के जी चीनी डाल दी है। अब मैं दूसरी वाली ये पोलोथीन की चीनी भी इसमें डाल दूंगी, जो कि ये टेन के जी है और मैं एक साथ ही आ, ले लेती हूँ। तो फ्रेंड्स जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पर मैंने सारी चीनी इसके अंदर डाल दी है। इसमें नमी ना आए और इसमें जैसे पानी जैसा हो जाता है, चुपचुपापन हो जाता है और होता है अक्सर बरसात के मौसम में, तो वो ना हो क्योंकि ये इसकी मात्रा ज़्यादा है, हमें काफ़ी लंबे समय तक चलने वाली है, बिल्कुल भी इसमें नमी ना आए। तो उसके लिए फ्रेंड्स हमें क्या करना है, उसके लिए टिप्स है। फ्रेंड्स मैंने ले लिए हैं चावल, आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, तो इन चावलों को मैं न्यूज़पेपर में या फिर आप टिश्यू पेपर में इनको रख के और इनको इस तरह से फोल्ड करते हुए और आप इनको चीनी के अंदर इस तरह से रख दें। उससे क्या होगा फ्रेंड्स, आपकी चीनी में कभी भी नमी नहीं आएगी। यह मैं यूज़ करती हूँ और आपने मेरी वीडियो देखी होगी और मैं हमेशा से करती हूँ। और आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने इनको चीनी में रख दिया है और ऊपर से एक न्यूज़पेपर और लगा दिया है और बिल्कुल भी मैं बेफिक्र होकर यह रख दूँगी और मेरी चीनी में बिल्कुल भी नमी नहीं आएगी, बिल्कुल सूखी सूखी निकलेगी और बिल्कुल भी अच्छा लगेगा आपको भी कि यहाँ पर यह कितने अच्छे से सेव रखी है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने ये पूरी चीनी को इसमें भर दिया है और नमी ना आए उसके लिए भी यहाँ पर आपको टिप्स बताई फ्रेंड्स। जैसे कि आप देख रहे हैं मेरे पास जो है ये है चाट मसाला, इसके अंदर भी मैं रखती हूँ, काले नमक के अंदर भी मैं रखती हूँ और इस तरह के जो भी छोटी-छोटी चीज़ें होती हैं सबके अंदर में यह है छोटी सी पुड़िया बना करके और इसमें मैं रख देती हूँ। जैसे कि आप देख रहे हैं फ्रेंड्स, तो मैं अपनी चीनी मैंने सेव तो कर ही दी है, वो उसमें नमी ना आए तो मैं इसको कवर्ड के अंदर भी रख देती हूँ, तो ये बिल्कुल भी नमी नहीं जाएगी और चीनी मेरी एकदम से अच्छी बनी रहेगी। तो फ्रेंड्स, यह टिप्स आपको कैसी लगी प्लीज़ ज़रूर बताइएगा वीडियो के कमेंट बॉक्स में। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर तीसरी टिप्स है मेरी, जैसे कि फ्रेंड्स यहाँ पर मेरे पास है दाल और दाल है मेरे पास मिक्सर, तो मिक्सर दाल है तो सारी ही जो भी चीज़ें होती हैं इसके अंदर सब दालों की है प्रोटीन या फिर इसका कोई भी आ, मतलब कह सकते हैं। तो फ्रेंड्स जो भी हम इसका पहला पानी जो होता है तो उसका आप देख सकते हैं यहाँ पर ये गंदापन, तो यह है अनपॉलिश दाल है और बिल्कुल इसका जो पानी है ये कामयाब है। यह वीडियो मेरी कई दिन पहले बनी रखी है और फ्रेंड्स मैं आपके साथ शेयर अब कर रही हूँ। तो फ्रेंड्स और मैं हमेशा ये करती ही रहती हूँ, यह कोई वीडियो के अंदर दिखावा नहीं है। और यह मैं तो गार्डनिंग का काम करती हूँ तो मैं यही चीज़ें यूज़ करती हूँ। तो फ्रेंड्स मैं दाल का जो पानी है इसका दो पानी जो होता है उसको निकाल लेती हूँ और उसको मैं क्या करती हूँ उसके लिए मैं टिप्स लेकर आई। जैसे कि फ्रेंड्स मेरे पास गमले हैं, सभी तरह के पेड़ पौधे फुलवाड़ी हैं, उस पानी को मैं वेस्ट नहीं जाने देती हूँ और मैं इसमें ये डाल देती हूँ। जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पर मैंने गमले में इस पानी को डाल दिया। इसका हमें पूरा पूरा फ़ायदा हमारे यहाँ पर पौधों को मिलता है और जो भी दाल का प्रोटीन जो भी कुछ होता है उसका सब कुछ हमारे पेड़ पौधों को ये चीज़ मिलती है, हमें इसको फेंकना नहीं है। फ्रेंड्स जैसे कि आप देख रहे हैं मैं पानी भी फेंक के आई हूँ और उसी दाल को मैंने अब धो लिया है। तो फ्रेंड्स हम कभी भी दाल को बनाएं तो पहले जो पानी हमें दाल हमेशा पहले ही धुल लेनी चाहिए, उसके बाद उसको भिगोना चाहिए। भिगोने के बाद बिल्कुल भी दाल को हाथों से मसलना नहीं चाहिए। यह भी आपके लिए एक टिप्स है, पहले ही धो लो जितना धोना है, उसके बाद नहीं धोना है। और अब मैंने इसमें पानी डाल दिया जो कि मैंने इसको धो रखा है। अब इसको मैं भिगो के रख देती हूँ क्योंकि मुझे दाल बनानी है, इसलिए यह टिप्स मैं आप अपने घर में यूज़ कर रही थी तो आपके साथ शेयर कर दिया इसको। तो फ्रेंड्स जैसे कि आप देख रहे हैं मैं बना रही तो यहाँ पर बना रही हूँ यहाँ पर राइस। और आप देख सकते हैं फ्रेंड्स यहाँ पर भी एक टिप्स है, जैसे कि आप देख रहे हैं सेम दाल की तरह, जैसे कि मैंने अभी यहाँ पर चावल का पानी निकाल के रखा है और मैं बनाने जा रही हूँ राइस। तो वैसे ही जैसे मैंने यहाँ पर ये पानी रखा है, ये राइस का पानी है और वैसे ही मैंने दाल का पानी ये मैं पेड़ पौधे में डालती हूँ अपने हमेशा। आ, मैं पिछली वीडियो में आ, बता चुकी हूँ और मैं अक्सर करती हूँ। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देख सकते हैं इस पानी को मैं वेस्ट नहीं जाने देती हूँ, चाहे राइस का पानी हो या दाल का पानी हो। फ्रेंड्स आप देख रहे हैं यहाँ पर था ये राइस का पानी और अभी आप देख रहे हैं जैसे कि पहले मैंने वो वाली दाल धोई थी मिक्स वाली, मैं हमेशा ये करती हूँ, तो मैंने सोचा ये आपके साथ शेयर करती हूँ, वो मिक्स वाली थी और यहाँ पर है ये वाली दाल। तो मैं जब जब बनाती हूँ, जब जब ही मैं इसको डालती हूँ, स्किप नहीं करती हूँ कि मुझे नहीं डालना, गलती से भी नहीं फेंकना है। तो आज मैं दाल चावल बना रही थी, तो चावल मैं जैसे कि बना उधर मैं बना रही हूँ और यहाँ पर मैंने दाल को भी धोया तो इसका भी पानी मैंने निकाल दिया है। तो दोनों का पानी मैं एक साथ करके और मैं ये अपने पौधों में डाल दूँगी। कोई भी फल हो या सब्जी हो, सब में ये फ़ायदा करता है, ग्रोथ को बढ़ाता है और हमें अच्छी उसमें शक्ति प्रदान करता है। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो आपको कैसी लगी, मेरी टिप्स कैसी लगी, यूजफुल है तो प्लीज़ वीडियो के कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। I hope आपको मेरी ये वीडियो पसंद आएगी। पसंद आएगी तो प्लीज़ जो भी मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं, न्यू हैं, तो प्लीज़ मेरे चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब विद बेल आइकन के साथ, ताकि जब भी मैं वीडियो डालूँ मेरी वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले जा सके, आप मेरी वीडियो को सबसे पहले देख सकें। यूजफुल है तो प्लीज़ अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। तो फ्रेंड्स मैं मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में एक अच्छी सी वीडियो के साथ, तब तक के लिए फ्रेंड्स बाय बाय।